हेलो स्टूडेंट्स, ये टोपोलॉजी के प्रोडक्ट स्पेस का तीसरा वीडियो लेक्चर है। इसके पहले दो वीडियो लेक्चर मैंने और डाला है प्रोडक्ट स्पेस पे, और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने वो दोनों वीडियो लेक्चर देखा होगा और अब नोट्स भी तैयार हो गया होगा। और एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा, मैं कई वीडियो लेक्चर में अपने बोलता हूँ कि कोई चीज़ समझ में आना अलग बात होती है, लेकिन परफेक्ट होना ये अलग चीज़ है। समझ में तो आ रहा होगा वीडियो लेक्चर, लेकिन परफेक्ट आप तभी होंगे जब आप पुराने चैप्टर्स जो हो गए हैं, जैसे कॉम्पैक्टनेस करा चुका हूँ, कनेक्टेडनेस करा चुका हूँ, इनका रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए, रेगुलर रिवीजन जरूरी है। जितना ज़रूरी आगे को पढ़ना है, आगे के टॉपिक को, उससे ज़्यादा ज़रूरी रिवीजन करना है। जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे परफेक्शन आएगा, वो चीज़ जो है पुरानी चीज़ हमेशा माइंड में रहेगा। और आप जब एक साथ रिवीजन करेंगे, बहुत मान लीजिए एक आध महीने बाद किसी चीज़ का रिवीजन करेंगे तो फिर उसमें नया लगने लगता है वो टॉपिक। लेकिन जब आप उसको रेगुलर बेसिस पे करते हैं रिवीजन, तो वो इजी लगने लगता है और कम टाइम में ज़्यादा रिवीजन होता है और हमेशा वो माइंड में रहता है जो भी टॉपिक है। क्योंकि देखिए आगे अभी प्रोडक्ट स्पेस ही पढ़ रहे हैं, उसमें कॉम्पैक्टनेस कनेक्टेडनेस का कई कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है, बेस का कई कॉन्सेप्ट जो टोपोलॉजिकल स्पेस में पढ़ा है उसका यूज़ हो रहा है। तो ये सब हमेशा माइंड में रहेगा तो कोई भी वीडियो लेक्चर देखेंगे तो तुरंत समझ में आएगा। और अगर पुरानी चीज़ें ध्यान नहीं है तो फिर आपको वीडियो लेक्चर को रोक के आपको फिर पुराना नोट्स देखना पड़ेगा, और वो माइंड में है तो तुरंत जैसे मैं बताते जाऊंगा माइंड में आता जाएगा। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि आप लोग रिवीजन कीजिए, जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना परफेक्शन आएगा। तो चलते हैं इस प्रोडक्ट स्पेस के पार्ट 3 में जो थ्योरम्स और कॉन्सेप्ट इस वीडियो लेक्चर में है उसको चलिए देखते हैं। तो इस वीडियो लेक्चर में हम देखते हैं जनरल प्रोडक्ट स्पेस और टिकनॉक टोपोलॉजी। ये मेन टाइटल है। इस टाइटल में पहुंचने के पहले हम कुछ डेफिनेशंस देखते हैं। जो भी हम कॉन्सेप्ट इसके दो वीडियो लेक्चर में देखे हैं उसी कॉन्सेप्ट को यहाँ जनरलाइज किया जा रहा है। वहाँ पर हम दो टोपोलॉजिकल स्पेस का प्रोडक्ट स्पेस देखें, यहाँ पर क्या देखेंगे, आर्बिट्रेरी नंबर आप टोपोलॉजिकल स्पेस के प्रोडक्ट स्पेस देखेंगे। हर चीज को यहाँ पे जनरलाइज किया जा रहा है, कॉन्सेप्ट वही है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं Cartesian product of an arbitrary collection of sets. अब जैसे हम दो सेट्स लेते हैं, यहाँ आर्बिट्रेरी सेट्स है, सपोज अपन दो सेट्स लेते हैं एक्स और Y, capital X and capital Y, तो उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, एक्स क्रॉस वाई, और एक्स क्रॉस वाई क्या होता है, एक्स के एक एलिमेंट और वाई के एक एलिमेंट के पेयर का कलेक्शन होता है। मतलब X cross Y equal to set pair of small x y such that small x belongs to capital X and small y belongs to capital Y. तो ये होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट। अगर उसी को हम आगे जनरलाइज करें, मान लीजिए एक्स, वाई और जेड तीन सेट है, इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट करना है तो कैसे एक्सप्रेस करते हैं, X cross Y cross Z, और एक इनका सेट होगा ट्रिपलेट का, small x Y small Z, ये तीनों ट्रिपलेट का होगा, जहां स्मॉल एक्स कैपिटल एक्स का मेंबर होगा, स्मॉल वाई कैपिटल वाई का मेंबर होगा, स्मॉल जेड कैपिटल जेड का। तो ये ट्रिपलेट का हो गया। इसी को हम आगे बढ़ाते जाएं, चार सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट ले लें, पांच सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट ले लें, तो सेम वैसे ही है यहाँ पर। मतलब आर्बिट्रेरी नंबर ऑफ कलेक्शन है सेट्स का, तो उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट भी वैसे जनरलाइज करने पर मिलता है। लेकिन हम इसको इस फॉर्म में डिफाइन करते हैं, जैसे एक्स लैम्डा ये आर्बिट्रेरी कलेक्शन है सेट्स का, तो इसके कार्टेशियन प्रोडक्ट को पाई एक्स लैम्डा या ये क्रॉस एक्स लैम्डा, ये कार्टेशियन प्रोडक्ट का symbol cross X lambda such that lambda belongs to lambda. जैसे ये दो सेट होता तो एक्स क्रॉस वाई होता, तीन होता तो X cross Y cross Z. यहाँ पर हालांकि लैम्डा का मतलब वन टू थ्री है, ये इंडेक्स सेट है कैपिटल लैम्डा, तो X one cross X two cross X three cross X four, जितने भी यहाँ मेंबर्स होंगे उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो एक कार्टेशियन प्रोडक्ट किसका सेट होता है, किस टाइप के एलिमेंट्स का, एक्स टाइप के एलिमेंट्स का सेट होता है। और ये एक्स क्या होता है, एक मैपिंग होता है। एक बार फिर से देखिए, आर्बिट्रेरी कलेक्शन है ये सेट्स का, और इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, एक्स टाइप के मेंबर्स का सेट होता है। और ये एक्स क्या होता है, एक मैपिंग होता है इंडेक्स सेट से यूनिवर्सल सेट में, सॉरी यूनिवर्सल सेट में, सेट एक्स में, वेयर एक्स क्या है, union of X lambda such that lambda belongs to lambda. तो यहाँ पे एक्स लैम्डा क्या होता है? एक्स लैम्डा मतलब इसके एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट मान लीजिए वन है। लैम्डा में इंडेक्स सेट है, इसमें किस टाइप के एलिमेंट्स होते हैं? One two three four five. तो इसका एक मेंबर वन होता है, तो वन का मेंबर एक्स वन, तो एक्स वन किसमें बिलोंग करेगा? कैपिटल एक्स वन में। एक्स टू किसमें बिलोंग करेगा? कैपिटल एक्स टू में। एक्स थ्री एक्स थ्री में बिलोंग करेगा। तो ये मतलब हुआ कि स्मॉल, इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, एक्स लैम्डा को, लैम्डा का जो एक्स इमेज है वो एक्स लैम्डा बेस में लिखा गया है, एक्स लैम्डा मतलब X one X two X three लेते हैं उसका। तो ये एक्स क्या हो गया? आर्बिट्रेरी मान लीजिए इसमें एन सेट्स का एक कार्टेशियन प्रोडक्ट है। अगर ये एन सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट है तो स्मॉल एक्स इक्वल टू क्या हुआ? ब्रैकेट में एन टपल्स हो जाएगा, X one comma X two comma X three up to X N. तो ये एक्स कैसा हो गया? X one X two X three X N. अगर एन यहाँ नंबर ऑफ सेट्स हैं तो दो रहता तो ये एक्स वन एक्स टू का पेयर हो जाता, थ्री रहता तो X one X two X three तीन का पेयर हो जाता। तो ये पूरा उसी का जनरलाइजेशन है। अगर हम जिनका कार्टेशियन प्रोडक्ट ले रहे हैं उसमें से अगर एक सेट भी एम्प्टी हो जाए, हम यहाँ पर कंडीशन में नहीं लिखें कि नॉन एम्प्टी ही हो, इसमें से कोई एक आध सेट एम्प्टी भी हो सकता है। एम्प्टी सेट है अगर उनमें से एक, तो इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट भी एम्प्टी होता है, ये ध्यान रखिएगा। अब दूसरा कलर एक्स लेमडा अगर एक्स के इक्वल हो गया, एक्स लेमडा एक्स के इक्वल हो गया, तो यहाँ पर ये सब के सब एक्स हो जाएँगे। तो x cross x cross x cross x कितने टाइम्स? लैम्डा टाइम्स, लैम्डा में जितने मेंबर हैं, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? X to the power lambda, ये, ये x to the power lambda है, तो इसी को बोलते हैं write x to the power lambda and call the lambdath power of x. तो अगर x lambda equal to x, तो ये एक्स लिख देंगे तो x cross x cross x, जितने लैम्डा में एलिमेंट्स होंगे उतने बार क्रॉस प्रोडक्ट होगा एक्स का, तो x to the power lambda हो जाएगा। तो क्लियर हो गया, कार्टेशियन प्रोडक्ट सेम है, दो सेट का कार्टेशियन लेते हैं, तीन का लेते हैं, उसी टाइप का ये जनरलाइज्ड है, मतलब ये आर्बिट्रेरी नंबर ऑफ सेट्स का था। अब प्रोजेक्शन भी हमने देखा है लास्ट वीडियो लेक्चर में, वैसे यहाँ भी है लैम्डा प्रोजेक्शन। वहाँ पर प्रोजेक्शन क्या लेते थे, पाई एक्स और पाई वाई, क्योंकि दो ही सेट होते थे, दो ही सेट का हमने कार्टेशियन प्रोडक्ट देखा, कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई का।
तो पाई एक्स क्या होता है? Product space x cross y से सेट एक्स में मैपिंग होता है। और पाई वाई क्या होता है? Product space x cross y में वाई में होता था। तो यहाँ पाई लैम्डा होगा, पाई लैम्डा एक्स से एक्स लैम्डा में होगा। ये एक्स क्या है? प्रोडक्ट है, कार्टेशियन प्रोडक्ट। ये देखिए हमने लिखा है एक्स क्या माना है? एक्स लैम्डा का कार्टेशियन प्रोडक्ट है। तो एक्स से एक्स लैम्डा मान लीजिए यहाँ पर नंबर ऑफ सेट्स एन है, तो यहाँ पर कोई भी मेंबर लेंगे, सपोज ले लिए x one, x two, x n, n tuples होगा। अगर यहाँ पर, अ, सेट्स की संख्या एन है तो इसका कोई भी मेंबर लेंगे तो एन टपल्स, तो एन टपल्स होगा। मान लीजिए x one, x two up to x n, तो उसका इमेज क्या आएगा? एक्स लैम्डा आएगा। ये इस एक्स का मतलब है n tuples, x one, x two, x n. लेकिन कब? जब ये एन सेट्स होंगे। सिर्फ ये एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूं कि एन सेट्स हैं करके। तो यहाँ पे हालांकि arbitrary number of sets, arbitrary का मतलब तीन भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं, एन भी हो सकते हैं, ये है आर्बिट्रेरी का मतलब। तो ये लैम्डा प्रोजेक्शन बोलते हैं। वहां पर भी हम क्या करते थे, pi x, x cross y to x लेते थे, तो क्या होता था, ऑर्डर्ड पेयर एक्स वाई का इमेज एक्स होता था। तो वैसे यहाँ पर वो फर्स्ट पोजीशन वाला था, पाई एक्स फर्स्ट पोजीशन में था, इमेज एक्स लेते थे, pi y, y second position वाला था तो पाई वाई में इमेज वाई लेते थे। वैसे यहाँ पाई लैम्डा में एक्स लैम्डा इमेज आएगा। तो ये हो गया लैम्डा प्रोजेक्शन। अब हम इसी को एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जो अभी कॉन्सेप्ट देखे हैं। Describe the set pi lambda inverse of A lambda. Pi lambda मतलब वही प्रोजेक्शन है A lambda, where A lambda is subset of X lambda. अब ये पाई लैम्डा कैसा सेट होता है, अभी हमने देखा एक्स टू एक्स लैम्डा। तो एक्स, तो पाई लैम्डा इनवर्स कैसा होगा, एक्स लैम्डा से एक्स होगा। तो एक्स लैम्डा के किसी सबसेट, ए लैम्डा क्या है, एक्स लैम्डा का एक सबसेट है, अभी जो क्वेश्चन देख रहे हैं उसमें, तो इसके सबसेट का पाई लैम्डा इनवर्स एक्स में होगा। ये देखिए, तो pi lambda inverse A lambda is the set of all small x belongs to capital, हम क्रॉस ऑफ एक्स लैम्डा को, एक्स लैम्डा के कार्टेशियन प्रोडक्ट को अभी जो डिफाइन किए वहां कैपिटल एक्स लिखे हैं, तो हम यहाँ पर small x belongs to capital X भी लिख सकते हैं। यहाँ पर क्रॉस ऑफ एक्स लैम्डा लिख दिए हैं। तो pi lambda inverse A lambda क्या होगा, इसके मेंबर्स का कलेक्शन होगा। इसके किस मेंबर का, जिस, जिसका, अ, इमेज जिसका पाई लैम्डा इमेज किसका मेंबर हो? ए लैम्डा का। मान लीजिए x का pi lambda image x lambda A lambda का मेंबर है, तब ये x इस सेट का मेंबर होगा। एक बार फिर से रिपीट कर दूं, ए लैम्डा का इनवर्स इमेज किसका मेंबर होगा? X का, क्योंकि pi lambda x to x lambda define है और x lambda का ये सबसेट है, मतलब x lambda के कुछ मेंबर्स का इनवर्स इमेज किसमें होगा? ऑब्वियसली कैपिटल X में होगा। अगर हम इसका इनवर्स इमेज लेंगे तो उसका, इसके मेंबर्स का तो किसमें होगा? इनवर्स इमेज X में होगा। और जो भी इसका इनवर्स इमेज होगा उसका pi lambda image x lambda में होगा। तो वैसे यहाँ एक्स लैम्डा ना लेके ए लैम्डा लेंगे, मतलब ए लैम्डा का इनवर्स इमेज क्या होगा? एक्स के ऐसे मेंबर्स का ये सेट होगा जिनका pi lambda image, pi lambda image क्या होता है एक्स का? एक्स लैम्डा, वो किसमें हो? ए लैम्डा में हो। तो ये होता है इसका मतलब। हमको इसका मतलब बताना था, pi lambda inverse A lambda क्या चीज है डिस्क्राइब करना था, हमने बता दिया कि ए लैम्डा का pi lambda inverse image x के ऐसे एलिमेंट्स का कलेक्शन होता है जिसका pi lambda image A lambda में होता है। अब एक नया डेफिनेशन देखते हैं, इवेल्युएशन मैपिंग। इवेल्युएशन मैपिंग क्या होता है देखते हैं। For each lambda belongs to lambda, let f lambda defined by x to y lambda. Her lambda belongs to lambda के लिए एफ लैम्डा एक मैपिंग है जो कैसा डिफाइन है, एक्स से वाई लैम्डा में। Then the mapping E, तो ये जो मैपिंग होता है E x to Cartesian product of y lambda, E कैसा मैपिंग होता है, x to Cartesian product of y lambda. और कैसे डिफाइन होता है, एक्स के किसी एलिमेंट का इमेज देखना है ई एक्स, तो वो किसका कलेक्शन होता है, एक बार फिर से देखिए, ई कैसा मैपिंग होता है, एक्स से कार्टेशियन प्रोडक्ट वाई लैम्डा में। तो एक्स का कोई मेंबर ले लेते हैं स्मॉल एक्स, उसका इमेज कैसा होता है, एफ लैम्डा एक्स टाइप के लिए, such that lambda belongs to lambda. तो एक्स का ई इमेज ऐसा डिफाइन होता है। और जहां एफ लैम्डा एक्स कैसे मिलता है, E x lambda, E x lambda equal to F lambda x होता है। E x lambda, E x lambda मतलब पहले पोजीशन में क्या आएगा, मान लैम्डा की जगह वन रख देते हैं। ई एक्स मतलब एक्स का जब ई इमेज लेंगे तो फर्स्ट पोजीशन में क्या आएगा इसके ये देखना है, तो ई एक्स वन रख देंगे तो एफ वन एक्स आएगा। इसके सेकेंड पोजीशन में क्या आएगा, क्योंकि ये भी कोई भी एलिमेंट का ई में इमेज लेंगे तो वो भी एन टपल्स, सॉरी मान लीजिए यहाँ पर एन एलिमेंट्स हैं तो एन टपल्स आएगा। इसके किसी भी मेंबर का ई इमेज क्या आएगा, एन टपल्स आएगा अगर एन सेट्स हैं तो। अगर यहाँ पर नाइन सेट्स हैं तो नाइन टपल्स आएगा उसका इमेज, तो नाइन टपल्स आएगा, एन टपल्स आएगा, जो भी। तो उसके फर्स्ट पोजीशन में क्या होगा, उसके सेकंड पोजीशन में क्या होगा, उसके थर्ड में क्या होगा, उसके एनथ में क्या होगा, ये निकालने के लिए ये दिए। इस प्रकार डिफाइन होता है। फर्स्ट पोजीशन में एफ वन एक्स आएगा, सेकेंड में एफ टू एक्स, थर्ड में एफ थ्री एक्स। तो इस प्रकार ई एक्स कैसा डिफाइन होगा, F one x, F two x, F three x, यानी F lambda x such that lambda belongs to lambda. तो हम इसको बोलते क्या है, इवेल्युएशन मैप। इस ई को क्या बोलते हैं, इवेल्युएशन मैप ऑफ एक्स। किसका है, एक्स का है। Evaluation map into the Cartesian product Y lambda. ये ई क्या कहलाता है, इवेल्युएशन मैप ऑफ एक्स, और किसमें, into this Cartesian product determined by the family F lambda. और ये कैसे डिटरमाइन हो रहा है, देखिए किसका हेल्प लेना पड़ रहा है, एफ लैम्डा का। इसलिए बोलते हैं determined by the family F lambda such that lambda belongs to lambda. तो क्लियर हो गया इवेल्युएशन मैप का। अब हम एक इवेल्युएशन मैप और प्रोजेक्शन मैपिंग के बीच एक रिलेशन निकालते हैं। एक रिजल्ट क्या है, pi lambda projection mapping, E evaluation mapping, दोनों का हम कंपोजिशन ले रहे हैं। तो क्या आ जाएगा देखते हैं। Pi lambda of E x लिख सकते हैं, pi lambda of E x, और पाई लैम्डा ई एक्स को क्या लिख सकते हैं, इस डेफिनेशन को देखिए, सॉरी पाई लैम्डा वाले डेफिनेशन को देखेंगे, सॉरी पाई लैम्डा वाले का डेफिनेशन क्या है, पाई लैम्डा ई एक्स यानी ई एक्स लैम्डा, ये देखते हैं।
पाई लैम्डा एक्स मतलब ये वास्तव में एक्स ऑफ लैम्डा यानी एक्स लैम्डा, ये एक्स ऑफ लैम्डा यानी एक्स, तो एक्स ऑफ लैम्डा हो गया। तो इसी डेफिनेशन से हम क्या लिख दिए इसको, ई एक्स ऑफ लैम्डा, और ई एक्स ऑफ लैम्डा किसके इक्वल है, एफ लैम्डा एक्स। तो pi lambda O E X equal to F lambda X for all X, तो फॉर ऑल एक्स है तो इसका मतलब पाई लैम्डा ओ ई किसके इक्वल हो गया, एफ लैम्डा। तो ये एक रिजल्ट मिल गया तीनों में रिलेशन। अब देखते हैं सेपरेट पॉइंट्स क्या होते हैं। Separate points, the family F such that F lambda, sorry, family F of elements of F lambda such that lambda belongs to lambda is said to be, is said to distinguish points, is said to be di-, distinguish points are to separate points of x if for every pair of distinct elements x1 x2 of x there exists lambda belongs to lambda such that f lambda x1 is not equal to f lambda x2. हम इस फैमिली को क्या बोलते हैं, डिस्टिंग्विश करता है या सेपरेट करता है पॉइंट्स x के, और टू सेपरेट पॉइंट्स या डिस्टिंग्विश सेम मीनिंग है। तो इस फैमिली को बोलते हैं x के पॉइंट्स को डिस्टिंग्विश करता है या सेपरेट करता है फॉर एवरी पेयर ऑफ, कब बोलते हैं, जब x के कोई भी दो डिस्टिंक्ट पॉइंट्स लें, उनका अगर एफ लैम्डा इमेज निकालें फॉर सम लैम्डा, या कम से कम एक लैम्डा ऐसा हो कि उस एफ लैम्डा उसके करस्पॉन्डिंग जो एफ लैम्डा होगा उसके रिस्पेक्ट में इन दोनों का इमेज निकालें तो दोनों इक्वल ना आए। ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है, डिस्टिंक्ट हैं, तो उनका कम से कम एक एफ लैम्डा ऐसा हो जो उन दोनों का डिस्टिंक्ट इमेज बनाए, तब बोलते हैं कि ये फैमिली डिस्टिंग्विश करता है। एटलीस्ट एक एफ लैम्डा हो, सारे एफ लैम्डा जरूरी नहीं है, एटलीस्ट एक लैम्डा के लिए ऐसा एफ लैम्डा हो जो इन दोनों का डिस्टिंक्ट इमेज बनाता हो। एक बार फिर से रिपीट करता हूं कि ये जो फैमिली है इसको बोलते हैं डिस्टिंग्विश करता है या सेपरेट करता है एक्स के पॉइंट्स को। कब बोलते हैं, अगर एक्स के कोई भी दो डिस्टिंक्ट पॉइंट लें तो इसका एटलीस्ट एक मेंबर ऐसा हो जो इन दोनों का डिस्टिंक्ट इमेज बनाता हो, मतलब अलग-अलग आता हो इमेज, क्योंकि ये दोनों खुद अलग-अलग हैं तो इनका इमेज भी अलग-अलग आता हो एटलीस्ट एक मेंबर के रिस्पेक्ट में।
अब देखते हैं एम्बेडिंग। एक मैपिंग जो x से y में डिफाइन है उसको एम्बेडिंग बोलते हैं। कब? जब ये मैपिंग ऑन टू हो और होम्योमॉर्फिज्म हो। ये मैपिंग जब ऑन टू और होम्योमॉर्फिज्म होगा तब हम इसको एम्बेडिंग बोल देते हैं। अब चलिए थ्योरम देखते हैं। अभी जो डेफिनेशन देखें उसी पे बेस्ड। क्या है theorem? The family F lambda such that lambda belongs to lambda distinguishes points of x if, if the evaluation map of x into Cartesian product of y lambda determined by f lambda is 1 1. ये जो फैमिली है जिसके बारे में अभी डेफिनेशन देखे, ये क्या करता है, x के पॉइंट को डिस्टिंग्विश करेगा या सेपरेट करता है। Separate if the evaluation map is 1 1, मतलब ये अगर डिस्टिंग्विश करता है तो इवैल्यूएशन मैप 1 1 होगा, इवैल्यूएशन मैप 1 1 है तो डिस्टिंग्विश करता है। तो पहले हम मान लेते हैं कि ये जो फैमिली है distinguishes points of x, x के पॉइंट्स को डिस्टिंग्विश करता है। देन क्या होगा, डेफिनेशन से अभी देखा डेफिनेशन कि अगर इसके दो डिस्टिंक्ट पॉइंट लें एक्स वन और एक्स टू, तो एटलीस्ट एक लैम्डा ऐसा होगा जिसके करस्पॉन्डिंग ये फैमिली, मतलब एटलीस्ट एक फैमिली, इस फैमिली का एटलीस्ट एक मेंबर ऐसा होगा जो एक्स वन और एक्स टू के डिस्टिंक्ट इमेज बनाएगा। और ये एफ लैम्डा एक्स वन क्या होता है, ई एक्स वन डेफिनेशन से, और एफ लैम्डा एक्स टू क्या होता है, ई एक्स टू। यहाँ भी डेफिनेशन देखा हमने, ये देखिए ई एक्स एफ लैम्डा होता है। तो ये आ गया। अब ये E x one is not equal to E x two. तो वन वन प्रूफ करने का दो तरीका है। पहला तरीका क्या होता है, अगर हम इसको वन वन प्रूफ करते तो दूसरा मेथड होता है E x one equal to E x two लेते और क्या प्रूफ कर लेते, x one equal to x two. दूसरा तरीका ये भी है कि एक्स वन और एक्स टू दो डिस्टिंक्ट पॉइंट हैं तो उनके इमेजेस भी डिस्टिंक्ट होंगे। अगर इसको डिस्टिंक्ट लेते और ये इक्वल आ जाता तो ये कैसा मैपिंग हो जाता, मेनी वन, मतलब दो डिस्टिंक्ट पॉइंट का सेम इमेज बन रहा है।
तो मैनी वन हो जाता। लेकिन दो डिस्टिंक्ट पॉइंट का डिस्टिंक्ट इमेज मिला, इससे क्या क्लियर होता है कि ये वन वन है। तो ये प्रूफ हो गया। अब हम कन्वर्स पार्ट लेते हैं। ई को अब हम क्या मान लेते हैं? वन वन तो वन वन है तो इस कंडीशन को होल्ड करेगा। कौन सा कंडीशन? दो डिस्टिंक्ट पॉइंट लें तो उनके इमेजेस भी डिस्टिंक्ट होंगे। और E x one E x two अभी देखा हमने डेफिनेशन में क्या लिख सकते हैं? F lambda x one F lambda x two तो ये भी डिस्टिंक्ट हो गया। तो एफ़ लैम्डा यानी इस फैमिली का एक मेंबर कैसा है? इस फैमिली का एक मेंबर कैसा है जो डिस्टिंक्ट पॉइंट्स का डिस्टिंक्ट इमेजेस बनाता है। इसका मतलब ये फैमिली कैसी फैमिली हो गई? Distinguishes points of x x के पॉइंट्स को डिस्टिंग्विश करता है, सेपरेट करता है, ये हो गया। तो इस थ्योरम का प्रूफ कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं जो मेन टाइटल लिए थे इस वीडियो लेक्चर का, क्या? प्रोडक्ट टोपोलॉजी और टिकनॉफ टोपोलॉजी। तो हम फ़र्स्ट वीडियो लेक्चर में भी प्रोडक्ट टोपोलॉजी पढ़े हैं, लेकिन वो क्या था, सिर्फ़ दो स्पेस का प्रोडक्ट टोपोलॉजी था। ये हम जो पढ़ रहे हैं वो जनरलाइज्ड जनरलाइज्ड प्रोडक्ट टोपोलॉजी बोल सकते हैं। जनरलाइज्ड प्रोडक्ट टोपोलॉजी वहाँ दो टोपोलॉजिकल स्पेस का देखे थे, यहाँ पर arbitrary number of topological space है, उसका प्रोडक्ट टोपोलॉजी पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं definition. Suppose x lambda T lambda topological space है, for each lambda belongs to lambda, यानी x one T one x two T two x three T three, ये सारे टोपोलॉजिकल स्पेस है आर्बिट्रेरी नंबर में। तो इसका जो स्पेस है एक्स लैम्डा, उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट हम क्या मान लिए, एक्स। तो टी जो है इस कार्टेशियन प्रोडक्ट पे टोपोलॉजी कहलाता है, जिसका सब बेस क्या होता है, बी स्टार। बेस में लगा दी बी स्टार। किस टाइप के मेंबर्स का सेट, जी लैम्डा के inverse image, pi lambda inverse G lambda, such that lambda belongs to lambda and G lambda belongs to T lambda. T lambda के मेंबर्स का इनवर्स इमेज लें प्रोजेक्शन मैप के रिस्पेक्ट में, तो उनका ये कलेक्शन जो है इस टी के सब बेस का काम करे। तो इस टोपोलॉजी को क्या बोलेंगे, एक्स पर प्रोडक्ट टोपोलॉजी बोलते हैं। एक्स लैम्डा टी लैम्डा ये क्या है, टोपोलॉजिकल स्पेस है, आर्बिट्रेरी नंबर में है, तो इनके स्पेसेस का जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है उस पर ये टी एक टोपोलॉजी होता है, और ये कैसा टोपोलॉजी होता है जिसका सब बेस ये बी स्टार होता है, जो इस प्रकार डिफाइन। ये सब बेस का काम करता है इस टोपोलॉजी टी के लिए। तो इस टोपोलॉजी को ही हम क्या बोल देते हैं, प्रोडक्ट टोपोलॉजी और Tikhonov topology for X. Clear हो गया डेफिनेशन। अब हम थ्योरम देखते हैं। Let x lambda T lambda such that lambda belongs to lambda be an arbitrary collection of topological spaces. ये टोपोलॉजिकल स्पेसेस का आर्बिट्रेरी कलेक्शन है और x क्या है, इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट है। तो क्या शो करना है, so that the collection C of all sets of the form cross G lambda where G lambda belongs to T lambda for each lambda is a base for some topology for X. तो हमको ये प्रूफ करना है कि ये एक कार्टेशियन प्रोडक्ट है X arbitrary number of topological space का। तो ये कलेक्शन C, इस कलेक्शन C में कैसे मेंबर्स हैं, जो T lambda के जो मेंबर्स होते हैं उनके कार्टेशियन प्रोडक्ट का ये आर्बिट्रेरी कलेक्शन है, मतलब एक कलेक्शन है। तो ये क्या होगा, X पर डिफाइन, यानी इस कार्टेशियन प्रोडक्ट पर डिफाइन किसी टोपोलॉजी का ये बेस होगा। इसी टाइप का थ्योरम हमने टू स्पेस के प्रोडक्ट स्पेस के लिए पढ़ा था, याद होगा। G cross H, G belongs to T, H belongs to V, और G cross H करके उसको बेस प्रूफ किया था हमने प्रोडक्ट स्पेस का। सेम वैसे इसको हम बेस प्रूफ करेंगे इस कार्टेशियन प्रोडक्ट पे डिफाइन किसी टोपोलॉजी के लिए। तो अब बेस प्रूफ करना है तो दो कंडीशन प्रूफ करना होगा कि ये जो इसके जितने मेंबर्स होंगे सी के, उन सब का सी को बेस प्रूफ करना है। तो सी के जितने मेंबर्स हैं उनका यूनियन इस यूनिवर्सल सेट के इक्वल होना चाहिए, पहला कंडीशन। तो वो पहला कंडीशन हम यहाँ प्रूफ कर देते हैं। बेस के लिए बहुत सारे कंडीशन होते हैं प्रूफ करने के लिए। बेसिक डेफिनेशन अलग होता है, ये उसके आगे के दो तीन थ्योरम्स हैं, उसके रिजल्ट्स का भी यूज़ करके हम बेस प्रूफ करते हैं। वो सारे कंडीशन याद होना चाहिए। हमने लास्ट जो वीडियो लेक्चर देखा उसमें बेस प्रूफ करने का अलग तरीका यूज़ किया था, यहाँ पर अलग तरीका यूज़ कर रहे हैं। तो सारे जो तरीके हैं उसको एक बार बेस वाले टॉपिक जो पहले सेमेस्टर में था उसको एक बार देख लें और वो तीन या चार जो कंडीशंस हैं उसको हमेशा याद रखें तो समझने में आसान होगा किसी भी थ्योरम का प्रूफ। तो x, x का एक मेंबर है, हमको प्रूफ क्या करना है, ये x जो है C के मेंबर्स के यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं। मतलब x क्या है, C के मेंबर्स के यूनियन के इक्वल होगा। ये मेन टारगेट है, पहला कंडीशन होता है बेस का। तो इसलिए हम x का एक आर्बिट्रेरी मेंबर स्मॉल x ले लिए। इसका मतलब x तो कार्टेशियन प्रोडक्ट यानी x क्या होगा, ये टपल्स होगा x1, x2, x3, x4 का, इस प्रकार। Then there exist T lambda open set, तब एक मैपिंग होगा T lambda open set G lambda, मतलब जी लैम्डा टी लैम्डा का एक मेंबर है सच that x lambda, इसका जो लैम्डाथ कोऑर्डिनेट है वो इस जी लैम्डा का मेंबर है। तो x क्या होगा, जी में भी होगा। जी क्या है, जी लैम्डा का कार्टेशियन प्रोडक्ट। एक बार फिर से देखें, x किसका मेंबर है, x का, तो x किस टाइप का है, x1, x2, x3, x lambda type के एलिमेंट्स का कलेक्शन है। तो यहाँ पर टी लैम्डा में एटलीस्ट एक मेंबर होगा जी लैम्डा जो इसके लैम्डा कोऑर्डिनेट को रखता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इनका हम कार्टेशियन प्रोडक्ट ले लें तो वो इस पूरे एक्स को रखेगा, और ये क्या है, सी का एक मेंबर है। तो सी का एक मेंबर है, इसको हम जी मान लिए हैं, तो जी सी का मेंबर है। तो क्या प्रूफ हो गया कि एक्स के जो मेंबर्स हैं सी के मेंबर्स में मिलते हैं। एक्स का कोई भी आर्बिट्रेरी एलिमेंट लिए वो क्या हुआ, सी के एक मेंबर का एक एलिमेंट हो गया। इस प्रकार इसका कोई भी एलिमेंट लेते हैं वो सी के किसी न किसी मेंबर में बिलोंग करता है। इसका मतलब एक्स क्या होगा, इसके सी के मेंबर्स के यूनियन का सबसेट होगा एक्स, और एक्स तो यूनिवर्सल सेट है तो इसका सबसेट ना हो के इसलिए इसके इक्वल हो जाएगा। क्लियर हुआ? एक्स का मेंबर्स यूनियन ऑफ जी में है तो एक्स तो यूनियन ऑफ जी का सबसेट होना चाहिए, लेकिन एक्स तो यूनिवर्सल सेट है इसलिए यूनियन ऑफ जी का सबसेट नहीं होगा, इसलिए इक्वल हो जाएगा। तो ये बेस का पहला कंडीशन प्रूफ कर दिए। दूसरा कंडीशन होता है कि हम बेस के कोई भी दो मेंबर लें तो उसका जो इंटरसेक्शन होता है वो भी उसी का मेंबर हो। अब कैसे प्रूफ करेंगे? हम दो एलिमेंट ले लिए जी और जी डैश इस सी का, तो जी किस टाइप का है? जी लैम्डा का क्रॉस प्रोडक्ट। जी डैश कैसा है? जी लैम्डा डैश का क्रॉस प्रोडक्ट। अब ये जो जी लैम्डा होगा इसका लैम्डा कोऑर्डिनेट बोलना चाहिए। लैम्डा पोजीशन में जो सेट है वो टी लैम्डा का मेंबर है, इसके भी लैम्डा पोजीशन का टी लैम्डा का। दो दोनों टी लैम्डा के हैं, टोपोलॉजी के हैं, तो टोपोलॉजी के दो मेंबर का इंटरसेक्शन भी उस टोपोलॉजी में होता है। तो अगर हम इन दोनों का इंटरसेक्शन ले लें जी और जी डैश का, तो ऐसा आ जाएगा। अब इंटरसेक्शन कैसे डिफाइन होगा? क्रॉस को सामने ले लेंगे और करस्पॉन्डिंग मेंबर्स का इंटरसेक्शन का ये कार्टेशियन प्रोडक्ट, और ये किसका मेंबर है? टाउ लैम्डा का। और टी लैम्डा का मेंबर है तो टी लैम्डा के मेंबर्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट किसमें होता है? सी में। हमने सी को क्या बोला था स्टेटमेंट में कि सी कैसा कलेक्शन है? कलेक्शन सी जो टाउ लैम्डा के मेंबर्स होते हैं उनके कार्टेशियन प्रोडक्ट का। तो ये भी क्या है? टाउ लैम्डा के मेंबर्स के कार्टेशियन प्रोडक्ट का कलेक्शन है, यानी सी में होगा। इससे क्या प्रूफ हो गया? जी इंटरसेक्शन जी डैश भी सी में है। तो बेस के दोनों कंडीशन को ये कलेक्शन सी सेटिस्फाई करता है, इसलिए सी बेस हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट थ्योरम। ये थ्योरम क्या है? Each projection map pi lambda is an open mapping. हमको इसको ओपन मैपिंग प्रूफ करना है पाई लैम्डा को। तो ओपन मैपिंग कैसे प्रूफ करेंगे? ओपन मैपिंग किसे कहते हैं? अगर ये ओपन सेट का इमेज ओपन बनाता है, कोई भी मैपिंग ओपन सेट का इमेज अगर ओपन बनाता है तो उसको ओपन मैपिंग बोलते हैं। तो पाई लैम्डा को ओपन मैपिंग प्रूफ करना है तो हमको ये बताना होगा कि पाई लैम्डा किसी भी ओपन सेट का इमेज ओपन सेट ही बनाता है, तब ये ओपन मैपिंग होगा। अब इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रोडक्ट टोपोलॉजी का एक बेस लेते हैं, राउंडेड बी।
और उस बेस का एक मेंबर बी लेते हैं। तो बेस क्या होता है? वास्तव में टोपोलॉजी का सबसेट होता है। टोपोलॉजी का सबसेट होता है मतलब इसके जितने मेंबर्स हैं वो सब टोपोलॉजी में होंगे, और टोपोलॉजी में होंगे यानी ओपन होगा। यानी ये जो बी है, बेस का जो मेंबर होता है वो ओपन होता है। ये किस टाइप का होगा? बेस का member B Cartesian product of Y lambda, जहां वाई लेमडा किसका मेंबर होगा? टी लेमडा का। अभी हमने बेस प्रूफ किया था इसको, तो इसका बेस का मेंबर कैसा होता है? ये ओपन होता है, और जो टी लेमडा के एलिमेंट्स हैं उन्हीं का कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है। अब अल्फा लेमडा का एक एलिमेंट ले लेते हैं, तो पाई अल्फा बी, इसका पाई अल्फा इमेज क्या आएगा? Y alpha. Pi lambda image Y lambda, pi one image Y one. ऐसा हमने अभी डिफाइन किया प्रोजेक्शन मैपिंग को, उसके हिसाब से ये डिफाइन किया गया। तो ये तो ओपन होगा, ये ओपन सेट था किसमें? प्रोडक्ट टोपोलॉजी में, और ये इसका इमेज भी क्या है? टी का मेंबर है, इसलिए भी ओपन होगा। तो ओपन का इमेज ओपन हो गया, लेकिन ये तो स्पेशल केस हुआ, बेस के ही मेंबर थे, लेकिन बेस के अलावा के मेंबर्स के अलावा भी यहाँ पर ओपन सेट है, क्योंकि बेस क्या होता है? टोपोलॉजी का सबसेट होता है, यानी टोपोलॉजी में बी के अलावा और भी मेंबर्स हैं, तो उन मेंबर्स का भी इमेज ये ओपन मैपिंग ओपन सेट बनाता है कि नहीं उसको देखना है। तो अभी हमने देख लिया कि बेस के मेंबर्स का इमेज ओपन बनाता है। अब एक हम एक्स का आर्बिट्रेरी ओपन सेट लेते हैं, अब इसका इमेज ओपन बनाता है प्रूव करना। अब जी एक्स का ओपन सेट है तो ओपन सेट को हम क्या करते हैं? बेस के मेंबर्स के यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं, बेस के कुछ मेंबर्स के यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं, या हम बोल सकते हैं बेस के सब कलेक्शन। राउंडेड ए क्या है? ये राउंडेड ए है, क्लियर नहीं दिख रहा है, तो बेस का ये सब कलेक्शन है और इसी सब कलेक्शन के मेंबर्स का यूनियन है जी। ये तो बेस का डेफिनेशन होता है। अगर ये बेस है तो इसके कुछ मेंबर्स का यूनियन इसके ओपन सेट के इक्वल होता है। ये हम सब बेस के डेफिनेशन में देखे हैं, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि आप लोग बेस का कॉन्सेप्ट अच्छे से रखिए, उससे रिलेटेड जितने थ्योरम्स हैं, एग्जाम्पल्स हैं, एक बार फिर रिवाइज कर लीजिए, तभी और अच्छे से ये क्लियर होगा।
तो जी ओपन सेट है, इसलिए बेस के कुछ मेंबर्स का ये यूनियन होगा। अब हम इसके दोनों तरफ पाई अल्फा इमेज ले लिए। अब इसी पाई अल्फा जी को हमको क्या प्रूफ करना, ओपन, क्योंकि ये ओपन है, ओपन का इमेज अगर ये ओपन हो गया तो ओपन मैपिंग हो जाएगा। तो ये हो गया राइट साइड का पाई अल्फा इमेज, यूनियन बाहर ले लेते हैं, पाई अल्फा ए अंदर चला गया। अब pi alpha A open subset होगा एक्स अल्फा का, क्योंकि ए किसका मेंबर है, ए का, और ए किसका सबसेट है, बी, तो अल्टीमेटली ए बेस का मेंबर है और ए बेस का मेंबर है, और हम ही यहाँ पर प्रूफ किए बेस के कोई भी मेंबर का इमेज ओपन होता है, इसलिए ओपन हो गया। इसीलिए हमने इस रिजल्ट को पहले प्रूफ किया, क्योंकि यहाँ पर यूज होना है करके। तो इस रिजल्ट के हिसाब से ये ओपन हो गया, और ओपन सेट का यूनियन क्या होता है, ओपन होता है, और ये ओपन हो गया यानी पाई अल्फा जी ओपन हो गया, पाई अल्फा जी ओपन हो गया यानी जी ओपन लिए थे उसका पाई अल्फा इमेज ओपन, तो पाई अल्फा क्या हो गया, ओपन मैपिंग हो गया। तो इस प्रकार ये भी थ्योरम कंप्लीट होता है, और इस थ्योरम के साथ ही ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होता है। इस वीडियो लेक्चर को भी अच्छे से देखिए, दो बार तीन बार, और नोट्स बनाइए और प्रैक्टिस कीजिए। पुराने जो चैप्टर्स हैं जो हो चुके हैं उसका रिवीजन कीजिए। तब तक मैं वीडियो लेक्चर बना के रखता हूँ। Thank you.